हे गाइस, मैं हूं RAONE, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Sukhjit Starch And Chemicals Ltd company के बारे में। कंपनी ने जो अनाउंसमेंट किया था stock split का, stock split का रिकॉर्ड डेट घोषित हो चुका है। तो रिकॉर्ड डेट के बारे में डिस्कशन करेंगे और यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा split के शेयर है आपके डीमैट अकाउंट पे कब तक आ जाएंगे इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। उसके बाद देखेंगे स्टॉक मार्केट में बहुत सारे लोग stock split के शेयर से कैसे मालामाल बनते, पैसा बनाते, इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। लेकिन उनके स्टार्टिंग में बिग डिस्क्लेमर, जो भी स्टॉक ले रहे तो खुद का स्टडी जरूर कीजिए। जो Sukhjit Starch And Chemicals company, इन्होंने अब तक की जर्नी में 36% के रिटर्न दिया अपने एग्जिस्टिंग शेयर को। स्टॉक का प्राइस है लगभग पाँच सौ सत्तर रुपए के आसपास फ्राइडे के दिन के हिसाब से। ये तो गया कंपनी का प्रीवियस परफॉर्मेंस। तो स्टॉक मार्केट में बिजनेस चेक करना भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कंपनी अलग-अलग टाइप के जो केमिकल्स रहते हैं या फिर जो कॉर्न के ऊपर प्रोसेसिंग करते हैं, इसका इनका मेन बिजनेस है। तो बिजनेस एक ठीक ठाक है, यूनिक बिजनेस है। जितना ज्यादा बिजनेस बढ़ेगा उतना ही फायदा कंपनी को होने वाला है फ्यूचर में। नेक्स्ट है यहाँ पे एक्चुअल न्यूज जो है stock split की। कंपनी ने पहले अनाउंसमेंट किया था one raise to one, sorry, one raise to two का stock split, यानी एक शेयर के होने वाले दो टुकड़े। अगर आपके पास दो शेयर रहेंगे तो उसके हो जाएंगे चार शेयर। जो करंट फेस वैल्यू है दस रुपए, इसको चेंज करके कंपनी करने वाली है पांच रुपए। तो यानी कि एक शेयर के होने वाले दस टुकड़े। तो बहुत ही शानदार न्यूज है। इसका जो रिकॉर्ड डेट है वो है ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर। तो जो भी ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर से वन बिजनेस डे माइनस करके बाई करेगा उनको ही इसका फायदा मिलेगा। अगर आप उस दिन या फिर उसके बाद बाई करेंगे तो आप लोगों को वन रेस टू टू का stock split नहीं मिलेगा। ये तो होगा stock split के बारे में, रिकॉर्ड डेट के बारे में। आप जान लेते यहाँ पे स्टॉक मार्केट में stock split का फायदा कैसे होता है, stock split से शेयर होल्डर मालामाल कैसे बनते हैं। फॉर द एग्जाम्पल, कोई कंपनी है, कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है वन रेस्ट टू का stock split और स्टॉक का प्राइस है हंड्रेड रुपए ऐसा कंसिडर करते हैं। तो यहाँ पे एक split डेट पे क्या हो जाता है, स्टॉक का प्राइस हो जाता है पचास रुपए, लेकिन उसके बदले मिलता है और एक पचास रुपए का एक्स्ट्रा split का शेयर्स। तो आपने इन्वेस्टमेंट सौ रुपए किया था तो इन्वेस्टमेंट उतना ही रहेगा, लेकिन पचास पचास रुपए के दो शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट पे डाले जाएंगे। तो आप लोग बोलेंगे इसका फायदा क्या है, हमने यहाँ पे सौ रुपए इन्वेस्टमेंट किया था और यहाँ पे पचास पचास रुपए के दो शेयर आ चुके हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट तो उतना ही है। इसका फायदा हमेशा लॉन्ग टर्म की जर्नी में होगा। जितना ज्यादा कंपनी डिविडेंड देगी उतना ही फायदा यहाँ पे शेयर को होता है। तो total number of shares into dividend का अमाउंट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आपको बार बार stock split मिलके, बार बार बोनस मिलके कोई एबीसी कंपनी से हजार शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट पे आ जाएंगे तो वन थाउजेंड इंटू डिविडेंड का अमाउंट कर सकते हैं। अगर कंपनी एक रुपए का डिविडेंड देती है तो थाउजेंड इंटू वन कर सकते हैं, तो सीधा आपके सेविंग अकाउंट पे आ जाएगा वन थाउजेंड रुपए यहाँ पे डिविडेंड का। यही फायदा होता है लॉन्ग टर्म की जर्नी में stock split और बोनस का। शॉर्ट टर्म में इसका फायदा नहीं होगा, शॉर्ट टर्म में सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते, या आपके ध्यान में रखना बहुत ही जरूरी है। तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है नहीं करना है आपके ऊपर डिपेंड है। कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते तो बोनस बायबैक के डिविडेंड में के चक्कर में कोई इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, कंपनी का बिजनेस बैलेंस शीट चेक कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।